इस question में जैसे CL2O और F2O जो bond angle का order दे रखा है तो इसमें CL2O में around 111 degree है फिर एक क्या पुछा है F2O तो इसमें around ये 102 degree है और ये जैसे bond angles value अपने sheet की theory में भी ये वाला example दिया हुआ है तो obviously hydration SP3 है क्लोरीन atom के big size के कारण ऐसा ये increase हुआ है और अगर जैसे bond angle में ये concept है कि side के atom की electro negativity अगर जादा होगी तो bond angle कम होगा क्योंकि वो अपनी और electron अटेक कर लेगा तो वो repulsion जो है वो nearby bond pairs में ऐसे कम हो पाएगा तो B में भी इसी को follow किया आगया है कि side atom electronegativity more जैसे क्लोरीन में तो bond angle value ये हमारे जो होगी less होगी अच्छा h2o का value लगबग 1.0 4.5 degree है data wise है ये और जो है f2o दे ही रखा है 1.0 2 degree का तो यहाँ पे अगर मैं NO2 प्लस में हाइब्रेशन देखूं तो sp है और NO2 माइनस में अगर हाइब्रेशन देखूं ये मेरा जो जा रहा है इसमें तो ये value मेरे जो है वो stake number की 3 जा रही है इसमें तो ये sp2 होगा तो in general sp हैब्रेशन में ज्यादा ही bond angle आएगा percentage excreator ज्यादा है तो और इसमें bond angle कम आएगा तो order देखे क्या दे रखा है NO2 प्लस में ही जो है वो ज्यादा दे रखा है और हम ideal situation में जब सारे bond pair हों तो जानती है sp में जो है वो 180 degree है sp2 में 120 degree है अगर lawn pair आ जाएगा वो थोड़ा कम कर देंगे lawn pair bond pair repulsion आ जाएगे lawn pair lawn pair repulsions आ जाएगे तो लेकिन इसमें इससे जो है वो ज्यादा ही रहेगा और ये जैसे अपना linearly structured है इसमें next option है D option तो B2S6 में ये special bond है जिसे क्या बोलते है 3 centered 2 electron bond और banana bond ऐसे दो bond है एक ये उपर वाली तरफ है और एक देखिए ये नीचे वाली तरफ है तो bond ये दो H है ये plane में नहीं है ये एक अबाव में है एक बिलो में है तो अपनको stretch करना पड़ा है तो bond length यहाँ bridging वाले ये bridging वाले हैं bond length इन में ज़्यादा है लेकिन bond angle कम है और bond angle किन में ज़्यादा है ये terminal वाला H, B, H कोने वालो में और यहाँ bond length क्या हो जाएगी BH bond की bridging वाले से कम हो जाएगी तो ये दो बातें याद रखिए obviously अगर उसको plane से बाह ले जाना है तो थोड़ा elongate करना पड़ेगा खेशना पड़ेगा bond length उसमें higher रहेगी और bond angle जो है वो कम है तो इन्होंने बोल रख है bridging का ज़्यादा नहीं terminal का bond angle जो है वो इसमें ज़्यादा होना चाहिए तो ये गलत है these are the answers